हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम कूलॉम के नियम को जानेंगे और हम इसके डेरिवेशन पे ही बात करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। जो कूलॉम थे वो क्या थे? एक फ्रांसीसी वैज्ञानिक थे। उन्होंने सन सत्रह सौ पिचासी ईस्वी में प्रयोगों के आधार पर दो बिंदु आवेशों के बीच जो बल लगता है उसे वैद्युत बल कहते हैं। उनके बीच क्या किया था? एक संबंध प्रस्तुत किया था, जिसे हम कूलॉम का नियम कहते हैं। अब हम कूलॉम के अनुसार जो नियम है हम उस पर बात करते हैं। तो कूलॉम का नियम क्या था? किन्हीं दो स्थिर बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला वैद्युत बल दोनों आवेशों के परिमाणों के गुणनफल के समानुपाती या अनुक्रमानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। इसका मतलब हम आवेशों की वैल्यू बढ़ाएंगे। यहाँ पे देखो, ये Q1 और Q2 की वैल्यू बढ़ाएंगे तो ये जो फोर्स है उसकी वैल्यू ऑटोमेटिक बढ़ जाएगी। तो इसका मतलब ये फोर्स है इन दोनों आवेशों के गुणनफल के क्या समानुपाती है। इसी तरह हम इन दोनों आवेशों के बीच की दूरी बढ़ाते चले जाएंगे तो ये क्या होगा, फोर्स की वैल्यू कम होती चली जाएगी। इसका मतलब क्या है, हम आर की वैल्यू हम कम करेंगे तो फोर्स की वैल्यू ज़्यादा होगी, आर की वैल्यू ज़्यादा कर देंगे तो फोर्स की वैल्यू कम हो जाएगी। इसका मतलब आर बढ़ाने पर फोर्स की वैल्यू घट रही है और आर घटाने पर फोर्स की वैल्यू बढ़ रही है। तो ये एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती हैं। तो हम इसको लिखेंगे F proportional to one upon R square. इसको हम इक्वेशन नंबर सेकंड दे देंगे और पहली वाले को equation number first. From equation first and second क्या लिखेंगे, F proportional to Q one Q two upon R square. हम जानते हैं कि प्रोपोर्शनल का साइन हटाया जाता है तो कोई कांस्टेंट आता है, तो यहाँ पे हमने क्या किया, कोई कांस्टेंट ले लिया है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा फार्मूला क्या होने गया, F equal to K Q one Q two upon R square. लेकिन हमारा ये के है, इसकी कोई एक वैल्यू होती है। अब एक इसकी वैल्यू क्या होती है, के इक्वल टू होता है one upon four pi epsilon naught. आपको ये याद रखना है के इक्वल टू क्या होता है, के इक्वल टू क्या होता है ये one upon four pi epsilon naught. अब जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास वैल्यू क्या आएगी, nine into ten to the power nine, nine into ten to the power nine आ जाएगी। तो हम जो के का मान है, के का मान one upon four pi epsilon naught था, तो हम इसकी वैल्यू क्या रख देंगे, इस जगह पर के की जगह पर रख देंगे, तो हमारे पास फार्मूला क्या बन के आ जाएगा, F equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. ये फार्मूला हमारे पास तब के लिए है जब दोनों आवेशों के बीच कोई चीज़ ना रखी हो, मतलब कोई परावैद्युतांक ना रखा हो। अगर हमारे पास कोई परावैद्युतांक रखा होगा तो हम यहाँ पे मान ले रहे हैं स्मॉल के, स्मॉल के हमने यहाँ पे लिया है, तो स्मॉल के हमारे पास क्या है, ये, ये एक परावैद्युतांक है, परावैद्युतांक वैद्युतांक है, ठीक है। जो हमारे पास स्मॉल के है वो क्या है, परावैद्युतांक है। मैं यहाँ पे कुछ नोट में रखा है कि क्यू वन क्यू टू के मल्टीप्लाई करेंगे तो उनका जो मल्टीप्लाई है अगर जीरो से बड़ा आता है तब क्या होता है, अट्रैक्शन होता है, मतलब दोनों आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। और अगर क्यू वन क्यू टू के मल्टीप्लाई है वो जीरो से कम रहता है तो क्या होता है, रिपल्सन होता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।